और अब खबर जालोर से है जहां बागोडा रोड के होटेल में अचानक से ही आग लग गई और जिसके बाद दमकल की गाड़िया मौके पर पहुंची और काफी मशक्कत के बाद इस पूरी आग पर काबू पालिया गया आपको बता दे कि शॉर्ट सर्किट से आग लगने का कारण बताया जा रहा है वहीं घटना में कोई ज़्यादा जन्हानी होने की खबर नहीं है लेकिन होटेल के कुछ पर नीचर को जरूर नुकसान पहुंचा है दूसी तरफ आग लगने के बाद में जालोर विशनगर मुखे मार्क को डायवर्ट कर दिया गया और जिससे वाहन चालकों को भी कुछ परिशानी होई